तो डालो हेडिंग। ऐसे तो नाइन्थ में पढ़ना है वेव, और वेव नहीं साउंड वेव पढ़ना है। मतलब वेव का एक पार्ट है छोटा सा साउंड वेव, बट हम लोग जनरल वेव पढ़ेंगे आज। वेव होता क्या है, वेव कितने तरह का होता है, ठीक है, कैसे चलता है, वेव पार्टिकल से कैसे अलग है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे समझो, जैसे कि कभी समुद्र के किनारे गए हो घूमने, बीचेस वगैरह पे गए तुम? अरे नदी के किनारे गए होगे, टीवी में देखा होगा, है? तो उसमें जो वेव ऐसे आता है वो बहुत हाईली डिस्ट्रक्टिव होता है। अगर तुम समुद्र पर अगर नहाने जाओ ना, तो वो वेव जो आता है बाहर फेंक देता है, और फिर जब जाता है तो अंदर लेके भी चला जाता है। नहाया तुम ना? तो ऐसा होता है। इसका मतलब वो जो वेव आ रहा है वो कहीं ना कहीं लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी लेकर आ रहा है, ठीक है ना? तब तो चेंजेस कर रहा है तुम्हारे अंदर कुछ ना कुछ, ठीक है। तो बेसिकली तुम ऐसा मान लो कोई शांत पानी है, ठीक है, मान लो तालाब में तुमने एक उसमें ये स्टोन गिराया, तो स्टोन गिराते ही क्या होता है, जहां पे तुमने गिराया तो वहां पे एक डिस्टर्बेंस पैदा हुआ, डिस्टर्बेंस समझ रहे हो, एक डिस्टर्बेंस पैदा हुआ और वही डिस्टर्बेंस चलता रहता है आगे तक, ठीक है, लाइफ टाइम तक नहीं चलेगा, कुछ दूर जाकर धीरे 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 खत्म हो जाएगा, बट वही डिस्टर्बेंस आगे चलता जा रहा है। जैसे मान लो तुमने ऐसा समझो कि ऐसा समझो कि तुमने ये पानी है और यहाँ पे तुमने ये गिरा दिया स्टोन, जैसे ही ये स्टोन गिराया, ठीक है, तो यहाँ पे पानी का एक वेव ऐसे बनता है, फिर अगला वेव ऐसे बनता है, फिर अगला वेव ऐसे बनता है, ठीक है। बट तुमने पत्थर तो यहाँ गिराया था, बट वेव यहाँ भी गया है ना, तो जैसे यहाँ पे स्टोन गिरा तो यहाँ पे क्या बना, डिस्टर्बेंस। क्या हुआ, एक डिस्टर्बेंस। उस डिस्टर्बेंस में क्या हुआ, एक तरह से वो डिस्टर्बेंस यहाँ भी गया, फिर यहाँ भी गया, ऐसे चलता गया चलता गया चलता गया। ये सब देख रखा है तुमने, बहुत प्रैक्टिकल बातें बता रहा हूँ, इसको वाटर वेव बोलते हैं हम लोग। और एक तरीके से ऐसा सोचो कि एक रस्सी लो और उसको इस दो एंड में बांध दो ऐसे, ठीक है। अब तुम सोचो कि इस वाले एंड को हल्का सा ऊपर खींचो, ठीक है, हल्का सा ऊपर खींच के जैसे छोड़ेंगे क्या होगा, ये वाला कहाँ जाएगा? उठ के ऊपर, ऐसे। मैंने डिस्टर्ब किसको किया? यहां वाले को। बट ये डिस्टर्बेंस क्या बस यहीं तक रहेगा, फिर ऐसे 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 चलता जाएगा। समझ में आया? तो ये जो डिस्टर्बेंस हुआ यहां तक भी आया, बट मैंने डिस्टर्ब कहां किया था? यहां तक, बस। समझ में आ रहा है? अच्छा एक बात बताओ, क्या यहां पर वाला जो पार्टिकल है, यहां पर वाला, ये वाला जो पार्टिकल है, क्या ये पार्टिकल अपना लोकेशन छोड़ देगा या वहां पे ही रहेगा? वहीं रहेगा। भाई अगर रस्सी है, रस्सी के एक पार्ट को मैंने खींचा ऊपर, तो ये पार्टिकल बहुत ज्यादा क्या करेगा? तो ऊपर जाएगा, नीचे आएगा, ऊपर जाएगा, नीचे आएगा, बहुत ज्यादा तो यही करेगा, अपना लोकेशन तो नहीं छोड़ेगा। बट इस डिस्टर्बेंस जो हुआ वो डिस्टर्बेंस यहां तक पहुंच गया, मतलब कि इस डिस्टर्बेंस में पार्टिकल नहीं चल रहा है, बट कुछ तो पहुंच रहा है, और वो क्या पहुंच रहा है? एनर्जी। क्या पहुंच रहा है? एनर्जी। क्लियर है? तो पार्टिकल का मूवमेंट नहीं हो रहा है, तो हो किसका मूवमेंट रहा है? एनर्जी का। किसका मूवमेंट हो रहा है? एनर्जी। तो अब बताओ, इतना कुछ देखने के बाद तुम वेव को कैसे क्लासिफाई कर सकते हो कि a disturbance which propagate through a medium, एक मीडियम के थ्रू जाएगा, एंड विच कैरी एनर्जी। समझ में आ रहा है कि मैंने पानी में एक डिस्टर्बेंस दिया, ठीक है, और वो डिस्टर्बेंस चल रहा है, और उस डिस्टर्बेंस के साथ जा क्या रहा है? एनर्जी। समझ में आ रहा है? बट इसमें पार्टिकल का चलना मना है, पार्टिकल नहीं चलेगा। तो कंप्लीट डेफिनेशन क्या लिखोगे? ए डिस्टर्बेंस, आगे बोलो, प्रोपागेशन ऑफ डिस्टर्बेंस, हाँ, disturbance which propagate energy through a medium without transferring of particle. Propagate का मतलब समझते हो ना, चलना। एक वैसा डिस्टर्बेंस जिसमें चल क्या रहा है? Energy through a medium, through a medium without, without transfer of particle.
हाँ, पार्टिकल का नेट डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा, नो डाउट। ठीक, अभी अभी और धीरे धीरे एक एग्जांपल दे रहा हूँ sir. Good evening, good evening. हाँ देखो अभी और धीरे धीरे कैसे चीजें क्लियर होगा, अभी अभी तो इनिशियल स्टेज पे है। अब देखो इसका दूसरा एग्जांपल कैसे समझ सकते हो, जो कि मैं तुम लोगों को क्लासेस में भी जनरली ये चीजें बताता हूँ कि मान लो कि एक असेंबली हॉल में ढेर सारे बच्चे हैं, ठीक है, प्रेयर के लिए मॉर्निंग में प्रेयर होता है ना स्कूल में, ठीक है, ऐसे बच्चे हैं ये, सबको स्टूडेंट समझो। अब इस स्टूडेंट, इसका नाम दे देता हूँ A B C D E F G H I J K L M, M आएगा ना ये, एम तक, ठीक है, लाइन से बच्चे खड़े हैं, कितने बच्चे हो गए? तुमको तो याद होना चाहिए कि ए से एम तक कितना होता है, रीजनिंग कैसे सॉल्व करेगा? <laughs> तेरह हो गया, ऐसे गिन रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह। अरे याद होना चाहिए, ए से एम तेरह होगा, ए से जेड छब्बीस होगा, ऐसे याद होना चाहिए, तब तो रीजनिंग में काम आएगा। हमारा तो चला गया टाइम, हमारे टाइम पे याद था जब मैं सॉल्व करता था। रीजनिंग आता है ऐसा, देखा होगा ना, कोडिंग रीजनिंग किए हो? चलो मान लो कि इस ए के पास मैंने एक पेन दिया, पेन से तुम्हारा मन नहीं भरेगा, मिठाई दे देता हूँ, काजू कतली दे दिया इसको मैं इस, और इसको एक ही काजू कतली दिया। अरे मैं बोला कि तुमको नहीं खाना है, एम को देकर आना है, तो कितने तरीके होंगे उसके पास? हाँ, खुद जाकर दे देगा। हाँ वो सभ्य तरीका नहीं है। तुम सोचो कितना बुरा लगेगा, ऐसे खाना फेंक के दे रहा हूं मैं तुमको। वही, अरे मैंने कहाँ से सीखता है ये सब चीजें। कल से मान लो तुम रोटी खाने बैठे, मम्मी बोले मम्मी रोटी दो, मम्मी उधर से बना रही, थोड़ा सा प्लेट में फेंक दी, सही लगेगा? कॉमन सेंस सोचो भाई। तो दो तरीका हुआ, चाहे तो वो खुद उठे बोले लो भाई खा लो, या फिर उसको लगे नहीं ये काम क्यों करना है। एक आसान सा तरीका है, एक किसको पास करेगा, बी को, बी किसको पास करेगा, सी को, ऐसे करते करते कहां तक पहुंच जाएगा, एम तक। समझ में आया? देखो यहाँ पे दो तरह का बिहेवियर है। ये जो स्वीट्स है ना, स्वीट्स खाने से एनर्जी तो आ रहा है ना, इसको तुम एनर्जी समझो, और ये A B C D M तक जो लोग हैं ना उनको पार्टिकल समझो, पार्टिकल ही है वो, सारे बच्चे पार्टिकल ही है। अब इसको एनर्जी ए से एम तक पास करना है, तो एक तो तरीका वो को खुद जाएगा एनर्जी देके आ जाएगा। जब भी ये ऐसा करेगा इसको हम लोग बोलते हैं पार्टिकल नेचर। क्या बोलते हैं? Particle nature. बट एक केस में क्या किया कि वो एनर्जी इसको दे दिया, बी को दे दिया, बी सी को दे दिया, सी डी को दे दिया, क्या एनर्जी पहुँच गया एम तक? बिल्कुल। बट क्या एम ए चला, बी चला? नहीं। ऐसे नेचर को बोलते हैं वेव नेचर। क्या बोलते हैं इसको? Wave nature. अब बताओ क्या इसमें पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट हो रहा है? नहीं। बट मैंने जो डिस्टर्बेंस क्रिएट किया, मतलब जो भी मैंने एनर्जी दिया, क्या वो एनर्जी यहाँ तक पहुँच गया? हाँ। बट पार्टिकल चला क्या? नहीं। इसी को क्या बोलते हैं? वेव। समझ में आया? बहुत अच्छे से क्लियर हुआ। हाँ, अब देखो इसमें प्रॉब्लम क्या होगा कि बहुत बार ये जो ए है, ए थोड़ा सा आगे जाएगा। भैया ऐसा तो है नहीं कि ए से बी फेंक के दे देगा उसको, बोलेगा भाई थोड़ा सा तुम आगे आओ, थोड़ा सा ये आगे आएगा, भाईचारा है, दोनों आगे आएँगे। ये आ गया तो यहाँ पे एनर्जी लिया इससे, फिर ये इसको देकर वापस अपने पोजीशन पे आ जाएगा। बी क्या किया सोचो, बी पहले थोड़ा सा इधर आया, फिर चलकर थोड़ा सा और आगे जाएगा सी को देने के लिए, और फिर देके अपने पोजीशन पे वापस आ जाएगा। यही हो रहा ना। तो बी का नेट डिस्प्लेसमेंट कितना? जीरो। पर चलने का कोशिश तो किया, बट डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? जीरो। ठीक है। तुम रस्सी वाले के केस में देखो, रस्सी वाले केस में क्या हो रहा था, ये पार्टिकल है यहां वाला, इसको मैं ऊपर उठा रहा हूं, क्या उठा रहा हूं? ऊपर, हल्का सा ऊपर खींचा, तो जैसे ऊपर खींचा तो ये वेव ऐसे बनेगा, ये ऊपर गया तो फिर ये नीचे भी आएगा, एक मोमेंट में फिर वो नीचे भी जाएगा। क्लियर है ये बात? यहां से ऐसे ये वेव बना, फिर ये ऐसे वेव बनेगा, फिर ऐसे वेव बनेगा, फिर ऐसे वेव बनेगा, जो भी आगे बना। ठीक है, बताओ यहां पर वाला पार्टिकल चलने का कोशिश किया है, पार्टिकल का मोशन किधर हुआ? ऊपर। किधर हुआ? अपवर्ड, अपवर्ड मोशन। किसका हुआ अपवर्ड मोशन? पार्टिकल का। बट एनर्जी किधर गया? एनर्जी किधर गया? इधर। ये गया हमारा एनर्जी। ठीक है, बट इस वाले केस में देखो पार्टिकल किधर चलने की कोशिश किया? आगे, आगे चलने की कोशिश किया ना, ठीक है, गया नहीं, बट चलने का कोशिश किधर किया? आगे। और एनर्जी भी किधर गया? आगे ही। ये किसका मोशन है? पार्टिकल मोशन। और ये किसका मोशन है? वेव मोशन बोल दो, वेव या फिर एनर्जी।
क्या दोनों सेम डायरेक्शन में है या फिर अपोजिट डायरेक्शन में? और इस केस में क्या है? परपेंडिकुलर। क्या इस बेसिस पे मैं वेव को दो भाग में बांट सकता हूं? इसको क्या बोल दूंगा? longitudinal, और इसको क्या बोल दूंगा? ट्रांसवर्स। लिखो सबसे पहला longitudinal wave. तो इसको लिखना, देखो एक लिखो longitudinal wave. Longitudinal wave में क्या करोगे? डायग्राम कुछ ऐसा बनाना, ऐसा बनाना, ये हो गया पार्टिकल, दूसरा हो गया पार्टिकल, तीसरा हो गया पार्टिकल, चार, चार पार्टिकल से काम चल जाएगा हमारा। पार्टिकल भी किधर गया? आगे। एनर्जी भी किधर गया? आगे। ठीक है, इसको लिखना पार्टिकल मोशन और इसको लिखना एनर्जी मोशन। एनर्जी मोशन लिखने को जरूरत नहीं है, सिंपली एनर्जी प्रोपागेशन लिख दो। चल क्या रहा है? तो longitudinal wave का डेफिनेशन क्या होगा? When direction of propagation, when direction of propagation of wave, जब भी प्रोपागेशन ऑफ वेव बोलूं इसका मतलब किसका वेलोसिटी की बात कर रहा हूं? एनर्जी की। ठीक है ना। वेव जब भी बोलूं तो आंख बंद करके यहाँ पे ये समझना कि सर एनर्जी की ही बात कर रहे हैं, क्योंकि वेव नाम का कोई चीज होता नहीं है, एनर्जी होता है, उसी को वेव बोलते हैं। When this, when direction of propagation of wave is parallel to direction of propagation of particle, तब ऐसे वेव को हम लोग बोलते हैं longitudinal wave. क्लियर है? हो गया। इसमें मस्त एग्जांपल है साउंड। क्या है? साउंड वेव, ये तुम्हारे कोर्स में है। तो sound is a wave, which kind of wave? Longitudinal. Why? क्योंकि यहाँ पे direction of propagation of particle और direction of propagation of wave parallel होगा, ठीक है। अब इसमें देखो एक चीज क्या प्रॉब्लम आता है longitudinal वाले में, मतलब प्रॉब्लम क्या, एक नया चीज सीखो। ये मान लो पार्टिकल है, यहाँ भी पार्टिकल है, यहाँ भी पार्टिकल है, यहाँ भी पार्टिकल है, चलिए यहाँ पे। अब तुम सोचो कि जैसे ये आगे जाएगा तो यहाँ पे भी एक आगे जाएगा या इधर आएगा, तो क्या यहाँ पे एक हाई प्रेशर रीजन क्रिएट होगा? समझ में आ रहा है ये बात? तो यहाँ पे एक हाई प्रेशर रीजन क्रिएट हुआ, बट यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा फिर? Low pressure. फिर जैसे ही ये एनर्जी लेके यहाँ जाएगा, फिर ये इससे लेने आएगा, तो फिर एक हाई प्रेशर रीजन यहाँ क्रिएट होगा, ठीक है। फिर ये एनर्जी लेके फिर इधर देने जाएगा, फिर ये हाई प्रेशर रीजन यहाँ क्रिएट होगा। तो शुरू में जो हाई प्रेशर रीजन क्रिएट हो गया, क्या वही हाई प्रेशर रीजन बार बार चलते जा रहा है, आगे बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, कहाँ तक पहुँच जाएगा, जहाँ तक जाना है इसको, ठीक है। इस हाई प्रेशर रीजन को हम लोग बोलते हैं compression. High pressure and high density, इसको क्या बोलते हैं? कंप्रेशन। कौन सा रीजन है? Compression region with high pressure and density. और जहाँ पे ये लो प्रेशर रीजन क्रिएट हुआ, इसको बोलते हैं हम लोग रेरिफैक्शन। रेरफैक्शन नहीं बोलते इसको, इसको बोलते हैं रेरिफैक्शन, पढ़ते हैं रेरिफैक्शन, ठीक है। ये कैसा रीजन होगा? Region with low pressure and low density. लिख लो, region with low pressure and low. देखो जब नाइन्थ के कोर्स में पढ़ोगे तो चीजें अलग-अलग तरीके से पढ़ाया जाएगा, बट यहाँ पे हमें कंपैक्ट तरीके से पढ़ना है, एक से दो लेक्चर में पूरा कंप्लीट करना है, तो जहाँ पे जितनी जरूरत है मैं पढ़ाता चला जाऊँगा, ठीक है। तो तुमसे कोई पूछेगा कि साउंड वेव में क्या बनता है, एक कंप्रेशन रीजन और एक रेरिफैक्शन, फिर एक अगला कंप्रेशन, फिर दूसरा rarefaction, compression, rarefaction, compression, rarefaction चलते बनता, ठीक है।
देखो फटाफट करो ना, बहुत तेज लिखो जितना जल्दी पॉसिबल हो सकता है, आगे भी बढ़ना हम लोग को। हो गया? And the very next is कौन सा वेव है? Transverse wave. Transverse wave में क्या बताया मैं? वेव ऑन स्ट्रिंग उसका one of the best example था। क्या एग्जांपल था कि भैया इस तुम पार्टिकल को ऊपर खींचोगे तो वेव तो कुछ ऐसा बनेगा, ऐसा कुछ वेव बनेगा। क्लियर है? तो इसमें पार्टिकल का मोशन हुआ ऊपर और वेव गया right direction. Motion of particle, propagation of, इसमें क्या लिखोगे डेफिनेशन में? When direction of motion of particle and propagation of wave and direction of propagation and direction of propagation of wave are perpendicular. समझ में आया? एग्जाम्पल लिखने आने की जरूरत है, खुद ब खुद दिख रहा है। क्या एग्जाम्पल इसका? हाँ, या फिर वेव ऑन स्ट्रिंग, इसको क्या बोलते हैं? रस्सी पे वेव। लाइट ना बोलकर पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बोल दो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, उसमें सब आ जाएगा, अ, X-ray, gamma ray, alpha, beta, जो भी है सब आ जाएगा, मतलब रेडियो एक्टिव ये वो। हाँ, लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का पार्ट है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बहुत बड़ा फैमिली है, उसी फैमिली का एक छोटा सा पार्ट क्या है? लाइट, जिसको हम लोग विजिबल बोलते हैं, विजिबल स्पेक्ट्रम। कहाँ का?
ये ऊपर गया, हाँ ये वाला, ये वाला कॉमन सी बात है। देखो तुमने इसको डिस्टर्बेंस दिया ना, ऐसा समझो तुमको इसको ऐसे खींचा भाई, तो इसमें वेलोसिटी गया ऊपर, जैसे जैसे वापस नहीं जाएगा तो वेलोसिटी होगा यहाँ पे, तो वेलोसिटी इसको रो-, रुकने देगा यहाँ, कहाँ बोलेगा चलो नीचे चलो, ये तो मोशन हो रहा है, चले तो भाई क्योंकि इसे बंधा हुआ है। तुम ऐसा सोचो तुम्हारा हाथ है ये, तुम बोलोगे सर हम तो इसको उठा रहे हैं, ये काहे उठ रहा है? तो बंधा हुआ है भाई, कॉमन सेंस, ये तो डाउट ही नहीं होना चाहिए, बट अच्छी बात है। ये हो गया transverse wave. तो now we have two kind of wave, one is longitudinal, another is transverse. Clear है यहाँ तक? यहाँ तक कोई भी कंफ्यूजन है तो बताओ, आगे बढ़े। चलो एक और बेसिस है वेव का क्लासिफाई करने का, wave on basis of medium, on basis of medium required, on the basis of medium simply. इस बेसिस पे हम वेव को फर्दर दो भाग में बांटते हैं, वन एंड टू। वेरी फर्स्ट को हम लोग क्या बोलते हैं? मैकेनिकल वेव, मैकेनिकल। दूसरा को हम लोग बोलते हैं नॉन मैकेनिकल, या फिर इसी को बहुत बार हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बोल देते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, क्योंकि तुम्हारे लिए अभी तक ईएम वेव ही नॉन मैकेनिकल है। मैकेनिकल समथिंग जिसको चलने के लिए मीडियम की जरूरत हो, रिक्वायर्ड मीडियम। ये क्या हो जाएगा? Do not required. Example देखो याद कैसे करना, एग्जाम्पल तो समझ में आ गया, इसका एग्जाम्पल क्या होगा? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ईएम वेव। इसका क्या एग्जाम्पल हो जाएगा? साउंड। अभी हमने देखा वेव ऑन स्ट्रिंग, भैया अगर स्ट्रिंग रहा ही नहीं तो चलेगा उस पे वेव? नहीं। ठीक है, याद करने का तरीका देखो मैं बता रहा हूँ कैसे याद करोगे लॉजिकली। तुम सोचो कि electromagnetic wave that is light, light एक क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। अगर लाइट को चलने के लिए मीडियम चाहिए होता तो तुम्हारे तक पहुंचता वो? ये कहां से आ रहा है? स्पेस से आ रहा है। ठीक है, ऐसा समझो कि ये है तुम्हारा अर्थ, ये है तुम्हारा कहीं सन, और यहां ही तो है कहीं तुम्हारा एटमॉस्फेयर, इसके अंदर मीडियम है बट इसके बाहर मीडियम नहीं है, कुछ भी नहीं है, वैक्यूम है। तो यहां से अगर एक लाइट वेव आया तो भैया अगर इसको मीडियम चाहिए होता तो यहां तक तो आ ही नहीं पाता, है ना। चलो ठीक है, जैसे ही अंदर आएगा तो पहुंच जाएगा क्योंकि एयर पार्टिकल है, बट इसको यहां कौन ला रहा है? कोई भी नहीं। इसका मतलब कि लाइट को चलने के लिए मीडियम की जरूरत नहीं है। So light is a kind of non mechanical wave. Not only light, light is a part of electromagnetic wave. So all electromagnetic waves are non mechanical wave. इसलिए नॉन मैकेनिकल का एक और नाम है ईएम वेव। क्लियर है यहां तक? हम्म,
Propagation of energy through a medium. Sir यहाँ पे वेव लिख दो।
हाँ, मतलब एक अभी तुमको आगे पता चलेगा, तुम जो पढ़ रहे हो ना, तो मीडियम मेंशन भी जरूरी नहीं है, ठीक है। मतलब ठीक है, मीडियम चाहिए भी और नहीं भी चाहिए। ईएम वेव एक अलग चैप्टर ही है, तुम अलग से पढ़ोगे उसको, फिर पता चलेगा जब कि क्या होता है ईएम वेव में। एक्चुअली वो वेव अलग तरीके का वेव, उसमें क्या है ना, ईएम वेव में तुमको मैं इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ा दिया, एक इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड चल रहा है और इसके परपेंडिकुलरली मैग्नेटिक फील्ड चल रहा है ऐसे, और इन दोनों का परपेंडिकुलरली वेव चल रहा है, इसी को ईएम वेव बोलते हैं। तो अभी तुमको आएगा धीरे धीरे समझ में। ऐसा समझो, देखो अगर तुम थोड़ा सा अगर पूछ दिए हो तो मैं बता दूं, ज़्यादा नहीं, डाइजेस्ट हो जाए तो अच्छी बात है। ये X axis, this is Y axis and this is X, this is Y and this is EM wave में पता क्या होता है कि एक्स एक्सिस में रहता है इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या रहता है? इलेक्ट्रिक फील्ड। बताया था मैं इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, region around a charge particle. Y axis में रहता है मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड क्या है? Region around magnetic material. Clear है? इधर इलेक्ट्रिक फील्ड चल रहा है, इधर मैग्नेटिक फील्ड चल रहा है, और इन दोनों को वजह से ये दोनों वापस में ऐसे भाग रहा है बाहर जेड एक्सिस को। This is propagation of wave. अभी तुमको ये डाइजेस्ट ही नहीं होगा।
सर ये क्या चल रहा है, पर ऐसा ही कुछ होता है। अब तुम इसे बहुत डेप्थ में घुस जाओगे तो नहीं समझ में आएगा, अभी वक्त आने दो, समझ में आएगा धीरे धीरे। सेम नेचर का क्या मतलब? मैं बोला ना, तुमको बहुत चीज़ों का नॉलेज का अभाव है, तो तुम अभी इस पर क्वेश्चन पूछ भी नहीं पाओगे, इसलिए तुमको जो Classification लिखवा रहा हूँ फिलहाल फॉलो करो। क्लियर है यहाँ तक? अब देखो भैया, हर एक चीज का कैरेक्टरिस्टिक होता है। जैसे अगर मैं पार्टिकल का कैरेक्टरिस्टिक की बात करूं, तुम्हारे पास दो चीज है, एक है वेव नेचर या फिर वेव, और दूसरा है पार्टिकल। तुम्हारे पास मैं दो पार्टिकल दे दिया, मैं बोलूंगा आइडेंटिफाई करो ये दोनों एक दूसरे से अलग है कैसे। पार्टिकल मतलब मैं, तुम, ये सब चेयर, क्लास में टेबल, ये सब क्या है, पार्टिकल है। मैं बोलूंगा कि ये पेन और इस टेबल में Classification बताओ कैसे डिफरेंस है, आराम से बता दोगे। साइज, फंक्शन, डायमेंशन, मास, बहुत सारी चीजें हैं, है ना। तो अगर दो पार्टिकल को डिस्टिंग्विश करना है, क्या करना है, डिस्टिंग्विश, दो पार्टिकल को, तो डिस्टिंग्विश करने का मल्टीपल पैरामीटर होगा। एक तो तुम्हारा डायमेंशन हो सकता है, मास हो सकता है, वेट हो सकता है, बहुत सारी चीजें हो सकता है। मैं बोलूंगा तुम दोनों एक दूसरे से कैसे अलग दिखते हो, दोनों पार्टिकल हो, तो मल्टीपल पैरामीटर है, बता सकते हो। बट मैं बोलूं कि तुमको दो वेव दे दिया मैं कि भैया एक वेव ऐसे चल रहा है और एक ऐसे चल रहा है, बताओ ये दोनों से कैसे डिफरेंस है। क्या बोलोगे, इसका मास कम, इसका मास ज्यादा है, इसका डायमेंशन कम, इसका डायमेंशन ज्यादा है, इसका वेट ज्यादा, इसका वेट कम है? नहीं। तो कुछ तो पैरामीटर डिसाइड करना होगा जो कि हमको वेव के बारे में बताए और डिटेल में। समझ में आ रहा है ना? मतलब कुछ ऐसे पैरामीटर्स बताओ जिससे कि वेव के कैरेक्टरिस्टिक्स को हम डिफाइन कर सकते हैं। तो वो पैरामीटर है वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, एम्पलीट्यूड। ठीक है, तो सबसे पहले डालो प्रॉपर्टीज ऑफ वेव। सबसे पहला क्या प्रॉपर्टी है? वेवलेंथ, फिर फ्रीक्वेंसी, फिर एम्पलीट्यूड। बहुत सारे लोग टाइम पीरियड भी बोलते हैं, लिख लो इसमें ही, मैं अलग से बता दूंगा। देखो इसमें से ना कुछ चीज ऐसा है ना जो पार्टिकल का भी प्रॉपर्टी है और वेव का भी प्रॉपर्टी है। जैसे फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी पार्टिकल का भी प्रॉपर्टी है, Time period is also property of particle. कैसे सोचो कि एक कार है जो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कर रहा है, मैं तुमसे नहीं पूछ सकता what is the time period, two pi r by v. भाई कार क्या है? पार्टिकल है। एम्पलीट्यूड पार्टिकल का हो सकता है प्रॉपर्टी कि एक पार्टिकल कितना, spring block system याद करो, spring block system आज पढ़ेंगे डिटेल में उसी को। नेचुरल लेंथ अपने एक्सट्रीम पोजीशन पे जाता है ना, वही तो एम्पलीट्यूड कहलाता है। तो एम्पलीट्यूड तो पार्टिकल की प्रॉपर्टी है, बट इसमें से मात्र एक वेवलेंथ है जो कि प्योर वेव का प्रॉपर्टी है, ये पार्टिकल का प्रॉपर्टी नहीं। क्लियर है? बाकी पार्टिकल का भी है और वेव का भी है, तो एक एक करके चलते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्या है, नीचे से शुरू करते हैं, आसान होगा समझना। एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड को हम लोग डिनोट करते हैं कैपिटल ए से। इसको हम लोग बोलते हैं मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। देखो ऐसा समझो, spring block system याद है, जिसमें ये क्या था, मीन पोजीशन। इस मीन पोजीशन से स्प्रिंग को हम लोग खींच के ले जाते थे। ये कौन सा पोजीशन था, एक्सट्रीम पोजीशन। जैसे मैं इसको यहां से छोड़ता था तो ये इधर आता है, फिर वापस इधर आके कंप्रेस करता है, फिर वापस ऐसे जाता है। तो ये इसका मीन पोजीशन है ना, ये कौन सा पोजीशन है, मीन पोजीशन। और ये कौन सा है, एक्सट्रीम पोजीशन। इस मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन के बीच का जो ये गैप है, इसी को क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड। तो देखो ये तो पार्टिकल का भी प्रॉपर्टी हो गया। मान लो कि कोई वेव ऐसे चल रहा है, ऐसे मस्त चल रहा है, तो इसमें इस जो पार्टिकल का ये, ये जो मैक्सिमम, मैक्सिमम दिख रहा है ना, ये, ये, ये जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है दिख रहा है, ये जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है इसी को क्या बोलते हैं, amplitude, and denoted by A. तो अगर ये ऊपर में ए हुआ तो नीचे में क्या हो जाएगा, माइनस ए। ये भी क्या है, एम्पलीट्यूड, ये भी क्या है, एम्पलीट्यूड, ये भी क्या है, एम्पलीट्यूड। ठीक है, क्लियर है, समझ में आया? देखो हाँ, तुमने टर्म नहीं पढ़ा, इसको एम्पलीट्यूड नहीं बोलेंगे। टर्म देखो यहां मैक्सिमम, मैक्सिमम वाले को ही क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड।
हम्म, माइनस है। अरे तो माइनस बता रहा कि एक ऊपर जा रहा है एक नीचे जा रहा है, डायरेक्शन बता रहा है। मैग्नीट्यूड दोनों का सेम है, क्यों डिफरेंस होना चाहिए? नहीं, अभी हम लोग एनर्जी का लॉस नहीं ले रहे हैं। जब तक तुमको ना बोला जाए तब तक एनर्जी का लॉस नहीं, जब तक तुमको ना बोला जाए तब तक फ्रिक्शन नहीं लेना होता, पढ़ाया था ना मैं। अगर एनर्जी का लॉस लोगे तो भैया ये कुछ ऐसा बनेगा जो कि तुमको ट्वेल्थ में भी नहीं पढ़ना है, इंजीनियरिंग में पढ़ना है, ऐसा बनेगा। यही होगा ना, पहले बहुत ज्यादा एम्पलीट्यूड, फिर थोड़ा सा कम कम होते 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 तो रुक जाएगा। इसको हम लोग बोलते हैं डैम्प्ड ऑसिलेशन, जो कि तुम्हारे कोर्स में है नहीं फिलहाल। तो जब तक ना बोला जाए आइडियल एनर्जी बराबर है, खत्म नहीं हो रहा है। क्लियर है? चलो एम्पलीट्यूड समझ में आया, that is the maximum displacement. Clear है? अब तुम बताओ व्हाट इज द यूनिट। हाँ भाई अविरल बता क्या होगा यूनिट। हाँ बता। हाँ क्या ए एम पी, ये कौन सा नया ऐसा यूनिट पैदा कर दिया तुमने भी? अरे भैया लैंग्वेज पढ़ो, maximum displacement, this is a displacement, so SI unit will be metre. I M P B M P पता ना कहाँ से सपना में पढ़ रहा है आजकल ये। ठीक है, मतलब ये तो पूछने की बात नहीं थी, वो तो मैं पूछ दिया ऐसे ही, मेरा मन किया। हो गया, फटाफट लिखो, मेन आज पहुंचना कहीं कहीं से भी करके वेव इक्वेशन तक पहुंचना है। आज तो हमको कभी लगता है कि Doppler effect पढ़ पाएंगे। हो गया ना? ये लोग पता सजा सजा कर लिखता है, भैया घर पे जाकर सजाया करो। दूसरा क्या था? फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी को हमेशा हम लोग एफ से डिनोट करेंगे। क्लियर है? चलो वेव बनाता हूं, ये चलता रहेगा अनंत काल तक। ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, what is the meaning of one complete oscillation? Spring block system याद है? मीन से एक्सट्रीम, एक्सट्रीम से मीन, वापस पीछे एक्सट्रीम और फिर मीन। ये कितना ऑसिलेशन है? एक। मतलब अगर ये यहां से शुरू हुआ चलना तो यहां से चल के पहले यहां जाएगा, क्या एक हो गया? हो गया एक।
देखो spring block system में याद करो, तो लोग एक ही चीज दस बार बोलने पड़ता है। ये स्प्रिंग था, याद है? पहले हम लोग इसको खींच के कहाँ ले जाते थे? यहाँ। ये कौन सा पोजीशन था? एक्सट्रीम। फिर थोड़ा ये मीन पे आ गया, क्या एक ही हो गया? नहीं, अभी आधा हुआ। फिर इधर आएगा ना, फिर ये नेगेटिव एक्सट्रीम, फिर ये गया, एक कंप्लीट ये हुआ, एक बार प्लस तो एक बार माइनस। सेम तरीके से एक बार ऊपर गया प्लस, फिर एक बार आया माइनस, ये हो गया एक कंप्लीट ऑसिलेशन। ठीक है, ये हो गया दूसरा कंप्लीट ऑसिलेशन, ये हो गया तीसरा कंप्लीट ऑसिलेशन, ये हो गया चौथा कंप्लीट ऑसिलेशन, ये हो गया पांचवा कंप्लीट ऑसिलेशन। कितने ऑसिलेशन हुए इसमें? पांच। समझ में आया? फ्रीक्वेंसी बोलता है कि एक सेकेंड में कितने ऑसिलेशन होंगे। ठीक है, अच्छा एक बात बताओ कि एक कंप्लीट ऑसिलेशन करने में, एक कंप्लीट ऑसिलेशन करने में जो समय लगेगा उसको क्या बोलते हैं? टाइम पीरियड। क्या बोलते हैं? Time period. ये सब तो पढ़ाते आ रहा हूं शुरू से मैं। टाइम पीरियड को हम लोग डिनोट करते हैं capital T. That is what? Time taken to complete one oscillation. Clear है यहां तक? बट फ्रीक्वेंसी किसके बारे में बात करता है? कि एक सेकेंड में कितना ऑसिलेशन होगा। ठीक है, क्लियर है? एक एग्जांपल के तौर पे समझो कि यहां से यहां आने तक, पीला वाला तक खत्म होने तक एक सेकेंड लगा। कितना लगा? एक सेकेंड। तो बताओ यहां पे एक सेकेंड में कितना ऑसिलेशन? तीन। तो फ्रीक्वेंसी कितना? थ्री। समझ में आ रहा है ना? मान लो कि एक सेकेंड में यहां तक पहुंच गया तो कितना फ्रीक्वेंसी? पांच। क्लियर है कि एक सेकेंड में कितना ऑसिलेशन होगा, that is frequency. अच्छा एक बात बताओ, ऐसा समझो, थोड़ा देर के लिए इसको भूल जाओ, ऐसा समझो, देखो कि यहां से यहां जाने में इसको लगा टू सेकेंड, कितना लगा? टू सेकेंड। तो इसका टाइम पीरियड कितना होगा? Two second. Time period भाई, टाइम पीरियड टू सेकेंड हुआ, ये वन सेकेंड होगा, ये टू हो गया, ये कितना होगा? तीन, ये चार, ये पांच, ये छह, सात, आठ, नौ, दस। तो मत बोलो इसका टाइम पीरियड दस है, इसका टाइम पीरियड कितना है? टू। टू कितना है? टू।
Time period two, but frequency कितना है इसका? 0.5। समझ में आ रहा है ना? तो एक बात बताओ, एक टाइम पीरियड में टी सेकेंड में कितना ऑसिलेशन? एन, यहाँ पे एन कितना है? टू। तो एक ऑसिलेशन में कितना लगेगा? टी बाई, क्या लिखूंगा बताओ? टी बाई एन, यही होगा ना। चलिए अगर नहीं समझते हो भूल जाओ ऐसे, इधर से देखो, दो सेकेंड में कितना ऑसिलेशन? एक, दो सेकेंड में वन ऑसिलेशन। हमको निकालना है frequency, and frequency is all about in one second. तो बताओ वन सेकेंड में कितना ऑसिलेशन? जीरो पॉइंट, ऐसे लिखो वन बाई टू, इसको ऐसे लिख सकता हूँ वन बाई टू क्या था इसका? टाइम पीरियड, तो वन बाई टी। इसका मतलब अच्छा वन सेकेंड में जो ऑसिलेशन हुआ that is known as frequency. तो frequency is nothing but one by time period. हाँ अरे मैं छोटा सा लेकर समझाया एक टुकड़े सा, इसे तो मैं शुरू में एन लिखा था, तुम लोग मुंह चीर दिए, नहीं समझ में आ रहा है सर, मैंने वन कर दिया। ठीक है, दो सेकेंड में वन ऑसिलेशन, तो वन सेकेंड में one by two oscillation, that is one by T. अब वापस तू बता फिर से, पाप धुलो, बता फ्रीक्वेंसी का यूनिट क्या होगा? अरे यहां से बताओ, frequency is nothing but one by T, and what is the unit of T? Second. तो फ्रीक्वेंसी का यूनिट होगा सेकेंड का पावर माइनस वन। नहीं समझे? अरे भैया फ्रीक्वेंसी बराबर क्या है? One by time period, one by time period, time period का यूनिट क्या है? तो क्या हो जाएगा? One by second, one by second को क्या लिखते हैं? सेकेंड का पावर माइनस वन। ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी का यूनिट है सेकेंड का पावर वन, और इसी को हम लोग बोलते हैं hertz, that is denoted by H Z. Clear है? Now the last but not the least, wavelength. चलो अच्छा अविरल एक फिर से बता दो, आज पकड़ाया है ये। वेव कोई नहीं बोलेगा, वेव लेंथ का यूनिट क्या होगा? वेव लेंथ, लेंथ है ना तो मीटर होगा, इतना क्या सोच रहा था। Wavelength is denoted by this letter known as lambda. ठीक है, उल्टा वाई, देखो क्या मतलब समझोगे वेवलेंथ।
हम्म, हो गया। एक बात बताओ, यहाँ से यहाँ चलने में क्या एक कंप्लीट ऑसिलेशन हो गया? एक कंप्लीट ऑसिलेशन में एनर्जी कितना दूर चला? ये यही चला ना। तो एक कंप्लीट ऑसिलेशन में एनर्जी इधर चल कौन रहा है? एनर्जी। पार्टिकल नहीं चल रहा है, पार्टिकल तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे चल रहा है। एनर्जी किधर जा रहा है? आगे। बताया ना वेव ऑन स्ट्रिंग वाला भाई, पार्टिकल ऊपर नीचे चलता है, पार्टिकल आगे नहीं बढ़ता है वेव में। बढ़ता कौन है? एनर्जी। अगर ऐसे ये जा रहा है तो कौन जा रहा है? एनर्जी। तो एक ऑसिलेशन में एनर्जी जितना चल गया उसी को क्या बोलते हैं? Wavelength, and that is denoted by lambda. Clear है? तो लिखो of wave in one complete oscillation. अब दिख रहा है कि ये लेंथ है तो यूनिट बात करने की जरूरत ही नहीं है। क्या होगा? यूनिट विल बी मीटर। ये बहुत बेसिक है, ये पढ़ना नहीं है तुमको, ये पढ़ा रहा हूं क्योंकि आगे जो पढ़ाऊंगा इसमें जरूरत पड़ेगी। ये है distance of wave in one complete. हम्म, हो गया। चलो आगे बढ़ा जाए। अच्छा एक बात बताओ, मैं कुछ कुछ और बताता हूँ, तुम बताना कि ये वेवलेंथ है कि ये वेवलेंथ है कि नहीं। हम्म? है नहीं है, है नहीं है, क्या है, है नहीं है, क्या है? लड़ाई नहीं करना है यार, डिसाइड कर लो, बता दो, मैं बताऊंगा है कि नहीं है। भैया सुनो, अगर यहां से चलना शुरू किया, क्या एक कंप्लीट ऑसिलेशन नहीं कर लिया? तो एक कंप्लीट ऑसिलेशन के डिस्टेंस को क्या बोलते हैं? बहुत बार बुक में क्या बोलता है, इसको क्रेस्ट बोलता है, इसको ट्रफ बोलता है। And the distance between two adjacent crest is known as wavelength. इसको क्या बोलता है? और इसको ट्रफ, कोई जरूरत नहीं उसकी। हम्म, इसको बोलते हैं क्रेस्ट, लिख लो, जो पीक वाला पॉइंट है क्रेस्ट।
और जो बॉटम वाला पॉइंट है उसको बताओ, स्पेलिंग बताओ, T R O U G H, इसको बोलते हैं। तो एक क्रस्ट ये हो गया, एक क्रस्ट ये हो गया, तो दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, क्या यहाँ पे कंप्लीट ऑसिलेशन नहीं हुआ? हुआ तो इसी को क्या बोलते हैं? वेवलेंथ। अच्छा, दो ट्रॉफ के बीच का डिस्टेंस नहीं बोल सकता क्या वेवलेंथ है? तो the distance between two adjacent, distance between two adjacent crest is wavelength. इधर distance between two adjacent trough is also wavelength. Then what is distance between crest and adjacent crest and trough? Adjacent crest and trough के बीच का डिस्टेंस क्या होगा? Half of wavelength. नहीं समझे? अरे भैया ये हो गया क्रेस्ट, ये हो गया ट्रॉफ, तो इसके बीच का ये जो डिस्टेंस होगा क्या हो जाएगा? लैम्डा बाई टू। नहीं समझे? कुछ और रटना नहीं है, समझो बस। समझ में आ रहा? मैं बोल दूंगा कि distance between ten adjacent crest is hundred, what is wavelength? कितना होगा? टेन। अरे दस के बीच का कितना डिस्टेंस है? सौ। तो दो के बीच का कितना होगा? दस। और दो एडजेसेंट के बीच को क्या बोलते हैं? वेवलेंथ। मैं बोल दूंगा distance between adjacent crest and trough is hundred metre. Question ध्यान से सुनना, distance between adjacent crest and trough is hundred metre, what is wavelength? Two hundred. नहीं समझा? Distance between adjacent crest and trough is hundred. तो ये हो गया क्रेस्ट, ये हो गया ट्रॉफ, इसके बीच का डिस्टेंस कितना दिया हूं मैं? हंड्रेड। तो वेवलेंथ कितना? टू हंड्रेड। ये दिमाग यूज करना है। समझ में आ रहा है ये बात? अच्छा एक बात बताओ, हम्म, हम्म, ये मैं सोचता हूं कि मैं इधर नहीं बना रहा तो इधर वेव नहीं है, इधर भी है, हर जगह चलते जा रहा है जिंदगी भर। वो मैं बस ऐसे बना रहा हूं, अच्छा लग रहा है प्लस बनाने में। यहां से यहां जो डिस्टेंस चला, this is known as wavelength. क्या बोलते हैं इसको? वेवलेंथ, दैट इज लैम्डा। चल कौन रहा है? ये वेलोसिटी किसका होगा, पार्टिकल का या एनर्जी का? याद रखना इस बात को। This is Velocity of energy. बहुत सारे लोग वेलोसिटी सुनते ही पार्टिकल वेलोसिटी समझते हैं, बट ये किसका वेलोसिटी है? एनर्जी का। हाँ, पार्टिकल का भी वेलोसिटी होगा, यहाँ का पार्टिकल ऊपर जा रहा है तो इसका वेलोसिटी ऊपर नीचे होगा, हम पार्टिकल के बाद में बात करेंगे, समझ में आ रहा है? बट ये किसका एनर्जी है, वेलोसिटी है? एनर्जी। क्लियर है यहाँ तक? एक बात बताओ, तुमने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, स्पीड मतलब वेलोसिटी क्या होता है? वेलोसिटी बराबर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। यहाँ पर कोई एक्सेलरेशन एक्सेलरेशन नहीं चल रहा है, ठीक है, ये मत डिफाइन कर देना। वेलोसिटी v मैं एक कंप्लीट टाइम के लिए डिफाइन करता हूँ, किसके लिए? एक कंप्लीट के लिए। एक कंप्लीट में कितना डिस्टेंस? लैम्डा। और एक कंप्लीट में कितना time? Capital T, that is time period. ये पढ़ा है ना? अरे वेलोसिटी पर क्या होगा? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। मैं किसके लिए डिफाइन कर रहा हूँ? फॉर वन कंप्लीट ऑसिलेशन, क्योंकि यहाँ पे एक्सेलरेशन है ही नहीं। तो एक कंप्लीट ऑसिलेशन में एनर्जी चला कितना? लैम्डा। और चलने में समय कितना लगा? Capital T. अब एक बात बताओ, क्या इसको ऐसा लिख सकता हूं? V into one by T, और वन बाई टी क्या होता है? एफ। तो V is equal to lambda into F. This is proved. पढ़े हो गए, छापो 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 फटाफट। V is nothing but velocity of wave, lambda is wavelength and f is frequency. Velocity of wave, lambda is nothing but wavelength and f is nothing but frequency. Clear हो गया यहाँ तक? कोई भी कंफ्यूजन है? बहुत आसान चैप्टर है ये तो, मजा आ रहा होगा अभी तक तो तुमको पढ़ने में। क्लियर है? हो गया? चलो बहुत बढ़िया, आगे देखते हैं। V equal to lambda into F, कहानी खत्म। अब ना कुछ कुछ फैक्टर पे बात करते हैं। ये जो फ्रीक्वेंसी है ना, ये ओनली डिपेंड अपॉन सोर्स। जैसे मान लो कि मैंने बोला ठीक है, तो मैं बोला तो यहाँ से साउंड एक वेव निकला, उस वेव का वेलोसिटी भी होगा, फ्रीक्वेंसी भी होगा और टाइम पीरियड भी होगा, वेवलेंथ भी होगा। अब जैसे ही ये वेव पानी में गया, मतलब मेरा साउंड कहाँ गया? पानी में, क्या वेलोसिटी बदलेगा? बिल्कुल बदलेगा भैया, डेंसिटी बदल रहा है, इंटरफेरेंस बदल रहा है, वेलोसिटी बदल जाएगा। अब बताओ अगर वेलोसिटी बदला, मतलब लेफ्ट साइड वाला बदल गया तो राइट साइड वाला भी बदल जाएगा। तो राइट साइड में दो चीज है, वेवलेंथ एंड फ्रीक्वेंसी। यहाँ पे बदलेगा क्या? वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी नहीं बदलेगा। फ्रीक्वेंसी कब बदलेगा? जब सोर्स ही बदल दे। सोर्स मतलब जो इस साउंड को या फिर जो इस वेव को बना रहा है। जैसे मैं बोल रहा हूं, मेरा फ्रीक्वेंसी फिक्स। अगर मेरा ये वेव ट्रेवल करते करते दूसरे मीडियम में गया तो क्या बदलेगा? वेलोसिटी। क्या बदलेगा? वेवलेंथ। क्या नहीं बदलेगा? फ्रीक्वेंसी। हाँ, अब मेरे जगह पे तुम बोलना शुरू कर दिए तो फ्रीक्वेंसी भी बदल जाएगा, क्योंकि मैंने क्या बदल दिया? सोर्स। पहले कौन था सोर्स इस साउंड का? मैं। अब कौन है सोर्स? ये। तो सोर्स बदल दिया ना। नहीं, तुमको ऐसा लगता है बट ऐसा होता नहीं। फ्रीक्वेंसी सुनो, जैसे ये मान लो कि सन है, क्या है? सन। तो सन से तुम्हारा वेव निकला, निकला ना, वेव निकला मतलब light, light is also a wave. इसमें वेलोसिटी भी है, लैम्डा भी है, फ्रीक्वेंसी भी है। मान लो कि ये वेव दूसरा मीडियम में आ गया, मीडियम टू में आ गया। किसमें आ गया? मीडियम। अभी मीडियम वन में था, medium one is that is vacuum. जैसे मीडियम टू में गया तो इसका क्या क्या बदल जाएगा? इसका बदल जाएगा वेलोसिटी we dash हो जाएगा, क्योंकि मीडियम बदल गया। वेलोसिटी बदलने के साथ ही लैम्डा बदल जाएगा, क्या हो जाएगा? Lambda dash. बट क्या सेम रहेगा? फ्रीक्वेंसी। तो एक मीडियम से दूसरे मीडियम जाने पे भी फ्रीक्वेंसी सेम रहेगा, मतलब नंबर ऑफ ऑसिलेशन सेम रहेगा। समझ में आया ये बात? तो बदलेगा क्या? वेवलेंथ और वेलोसिटी। कॉमन सी बात, ऐसा सोचो, फ्रीक्वेंसी क्या है? Number of oscillation per second. Wavelength क्या है? डिस्टेंस। अरे भैया अगर वेलोसिटी कम हो गया, क्या कम हो गया? वेलोसिटी, तो क्या वेवलेंथ कम नहीं होगा? वेवलेंथ क्या है? डिस्टेंस। मैं चल रहा हूं, मैं तेज तेज भाग रहा हूं, मैं ज्यादा दूरी चलूंगा तो मेरा वेवलेंथ ज्यादा, बट मैं वेलोसिटी कम हो गया तो मेरा वेवलेंथ भी क्या हो जाएगा? कम। समझ में आ रहा है? बट एक सेकंड में नंबर ऑफ ऑसिलेशन क्या रहेगा? क्लियर है ये बात? लिख लो इस बात को, ये बहुत कंफ्यूज करता है।
वेलोसिटी एंड वेवलेंथ लिखो, velocity and wavelength depends upon medium, velocity and wavelength depends upon medium, but frequency, but frequency depends upon source. जो ये फ्रीक्वेंसी है वो सिर्फ एंड सिर्फ किस पे डिपेंड करेगा? सोर्स पे। क्लियर है यहां तक? मैं थोड़ा सा साउंड वेव के बारे में बात करता हूं, स्पेसिफिक किसके बारे में? नॉट ऑल वेव, किसके बारे में? साउंड वेव, ठीक है। और साउंड वेव में भी मैं वेलोसिटी के बारे में बात करता हूं। अगर तुम टेम्परेचर बढ़ाते हो तो क्या साउंड का वेलोसिटी बढ़ेगा? आंसर इज यस। पहले सबसे बेसिक पार्ट देखो, मैटर पे आते हैं। कितने मैटर हैं? तीन। ऐसे होता तो बहुत है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। साउंड में एनर्जी कैसे ट्रांसफर हो रही है? जैसे मैंने बोला, बगल वाला पार्टिकल एनर्जी लिया, वो बगल वाला किसको दिया? बगल वाले को, वो बगल वाले किसको दिया? बगल वाले को, और वो तुम चलता गया तुम लोग तक पहुंच गया, ठीक है। अगर मान लो मैं पार्टिकल हटा दिया तो इस साउंड को ले जाने वाला कोई है नहीं। जब कोई है ही नहीं तो तुमको साउंड सुनाई देगा नहीं। समझ में आ रहा है ये बात? तो travelling of sound required medium, समझ में आ रहा है ना ये बात? मतलब वैक्यूम में साउंड सुनाई नहीं देगा, मतलब तुमको ऐसे चांद पे ले जाकर रख दिया, कैसे बात करोगे? कुछ अलग मीडियम बनाने पड़ेगा, बट तुम ऐसे हवा में बात नहीं कर सकते क्योंकि वहां पे हवा है ही नहीं, मीडियम है ही नहीं। अच्छा एक बात बताओ, सॉलिड में पार्टिकल एक दूसरे के पास है या लिक्विड में? कहां पास है? ये सॉलिड का पार्टिकल हो गया, ये लिक्विड का पार्टिकल हो गया, ये किसका पार्टिकल हो गया? गैस का। क्लियर है? सॉलिड का पार्टिकल आपस में एक दूसरे के पास है, पास होने की वजह से एनर्जी का ट्रांसफर फास्ट फास्ट होगा। यहाँ पे वेव स्पीड ऑफ वेव क्या होगा? ज्यादा, मतलब साउंड का स्पीड क्या होगा? मैक्सिमम।
मैक्सिमम स्पीड ऑफ, और यहाँ पे क्या होगा? मिनिमम, और इसके बीच में कहीं लिक्विड में होगा। तो तुमसे कोई पूछ दे कि सॉलिड लिक्विड गैस इन तीनों में सबसे फास्ट साउंड कहाँ ट्रेवल करता है? इन सॉलिड। ठीक है, इस बात को लिख लो। बट लाइट मीडियम नहीं चाहिए, लाइट मीडियम की जरूरत ही नहीं है, लाइट पार्टिकल है ही नहीं, फोटोन भी नहीं। मतलब क्या बोला, प्रोपागेशन चल रहा है, वेव, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक। वही मैं बोला तुम अभी डाइजेस्ट नहीं कर पाओगे उसको, क्योंकि तुम ना लाइट के बारे में बहुत कुछ नहीं जानते। अब देखो हमारा ज्यादातर जो पाला पड़ेगा speed of sound in air, देखो फिक्स नहीं है, speed of sound in air is fix नहीं है, ठीक है, डिपेंड करता है टेम्परेचर पे डिपेंड कर रहा है, दिख रहा है तुमको, और भी ह्यूमिडिटी पे डिपेंड करता है, ठीक है, अभी हम पढ़ेंगे इस बात पे, ठीक है, टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है और ह्यूमिडिटी पे भी डिपेंड करता है। तो तुमको अगर कुछ ना दिया हो, कुछ भी ना दिया हो, तो तुम इ-, ये ले लेना, कितना लेना, 340 मीटर पर सेकेंड। बट ज्यादातर केस में तुमको क्वेश्चन में मेंशन कर देगा वो कि कितना लेना है, क्लियर है। बट अगर ना दिया हो तो 340। लेकिन अगर तुम 340 लेकर सॉल्व किए और तुम्हारा आंसर आ गया, मान लो कि करेक्ट आंसर है 17 और तुम्हारा आ रहा 16.5, तुम 17 टिक कर देना, तो हो सकता है कि वो कुछ और लेके किया हो सॉल्व। बहुत बार लोग 343 ले लेते हैं, बहुत सारे लोग 330 ले लेते हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग 333 ले लेते हैं, कोई फिक्स नहीं है, ठीक है।
Factors on which speed of sound depend. हम पूरे, पूरे वेव की बात नहीं कर रहा हूं, मैं किसकी बात कर रहा हूं? सिर्फ एंड सिर्फ साउंड, एक स्पेशल केस। सबसे पहला फैक्टर टेम्परेचर। टेम्परेचर बढ़ाओगे तो जो तुम्हारा स्पीड ऑफ साउंड है वो भी बढ़ेगा। और जो फॉर्मूला है वी का वो है three three one plus zero point six one into T. याद रखना T must be in Celsius, यहां पे टी सेल्सियस में है, बट जनरली टेम्परेचर कैसा यूनिट क्या होता है? केल्विन। फॉर्मूला देख रहे हो क्या स्पीड ऑफ साउंड का फॉर्मूला? 331 प्लस 0.61 इंटू टी। टी बराबर 0 डिग्री डाल दो, साउंड का स्पीड कितना? 330। टी बराबर 10 डिग्री डाल दो, कहाँ गया ये मिट गया, कहीं तो गया ये, ये अपने आप कहीं ना कहीं बैक हो रहा है। <laughs> चलो कोई ना, मैं फिर से लिख देता हूँ, मैं मेहनती हूँ, इतना तो कर सकता हूँ मेहनत। Factor on which speed of sound depend. सबसे पहला फैक्टर क्या था? टेम्परेचर। मैंने देखा कि टेम्परेचर भैया बढ़ाओगे तो स्पीड भी क्या होगा? बढ़ेगा। फॉर्मूला क्या बताया? Three three one plus zero point six one into T, जिसमें कि एक बात याद रखना है कि टी किसमें होगा? सेल्सियस। क्लियर है? तो तुमसे मैं पूछ दूंगा find speed of sound at 300 kelvin, बताओ फटाफट, बताओ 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 बताओ। Find speed of sound at 300 kelvin. याद रखना temperature must be in Celsius only. तो केल्विन लिए भैया तो अपने रिस्क पे लेना।
Three three forty four seven. चलो बढ़िया, अगर सबका रहा तो सही होगा, तुम लोगों को भरोसा है मुझे। करना क्या है, 300 को किसमें कन्वर्ट कर दोगे, सेल्सियस में। कितना हो जाएगा, 20, और यहाँ डाल दो, बाकी तो मैथ, ठीक है। फिर टेम्परेचर डिपेंड करता है ह्यूमिडिटी पे। किस पे डिपेंड करता है भैया? अगर ह्यूमिडिटी बढ़ाओगे तो स्पीड ऑफ साउंड बढ़ेगा। ये ह्यूमिडिटी वाला फैक्टर आता है ना गर्मी में, बहुत ह्यूमस है, बहुत ह्यूमस है, तो ह्यूमिडिटी बढ़ाने से स्पीड ऑफ साउंड बढ़ता है। अब बताओ pressure at temperature, ideal gas equation PV equal to N R, और शकल देख रहा है इसको, PV equal to N R T पढ़े हो ना बेटा, वो फिजिक्स में भी बहुत यूज होगा। प्रेशर और डेंसिटी पे साउंड का स्पीड बताओ बताओ, नो इफेक्ट। प्रेशर बढ़ा दो कुछ मतलब नहीं है उसको, but only for ideal gas, only, only for ideal gas. Ideal gas समझ लो ना, PV equal to N R T जहाँ लग रहा है, आगे चलकर पढ़ोगे PV equal to N R T is not an real equation, real gas का इक्वेशन अलग होता है, पढ़ोगे करेक्शन होता है उसमें, ए और बी करके कांस्टेंट आता है नया, ठीक है। तो प्रेशर का कोई भी इफेक्ट नहीं है। बोलेगा कि pressure is increased two time, what will happen to the speed of sound, कोई चेंज नहीं, ओनली फॉर, और तुम्हारे लिए आइडियल गैस की ही बात करेगा, तुमको रियल गैस नहीं पढ़ना है। रियल गैस तो हाँ डिस्टेंस की बात ही नहीं कर रहा हूँ मैं, वहाँ पे तो एनर्जी लॉस पे और भी फैक्टर काम आएगा ना, कि पार्टिकल कितना ज्यादा है, कितना एनर्जी लॉस, कि साउंड का स्पीड कितना दूर तक जा रहा है, ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि एनर्जी का लॉस कितना हो रहा है, और लॉस होने का फैक्टर फिर हमको देखने पड़ेगा कि what are the factor which are causing to loss. उसमें वन ऑफ द फैक्टर होगा वेलोसिटी।
मान लो मैं जैसे बोल रहा हूँ हवा उधर से चल रहा है, साउंड को स्पीड को कम करेगा ना, समझ में आ रही है बात? तो एनर्जी का लॉस ज्यादा नहीं होगा। इसी को हम लोग पढ़ेंगे Doppler effect, ठीक है। बट फिलहाल यहाँ देखो जो पढ़ा रहा हूँ, क्लियर है? चलो लिख लिया यहाँ तक। अब जो लिखूंगा थोड़ा डाइजेस्ट नहीं होगा तुमको, बट डाइजेस्ट कर लेना है, ठीक है। यहां तक तो बहुत बेसिक था, standard equation of wave. I am talking about wave, not sound wave, general wave, ठीक है। ऐसा स्टैंडर्ड इक्वेशन तो कुछ और होता है, partial derivative of D square by D, बहुत कुछ अलग तरीका होता है, तुमको वो नहीं पढ़ना है, ठीक है। तुमको जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो बताता हूँ। वाई एक्स कॉमा टी बराबर A sine omega t plus minus k x plus minus phi. मैं बोला था डाइजेस्ट नहीं होगा, लिखो, पर एक एक चीज समझाता हूँ। ये डेरिवेशन भी है इसका, बट तुम्हें नहीं समझ में आएगा फिलहाल। जब इलेवंथ में जाओगे तो अच्छे से समझ जाओगे। आज ये सीख लो, बाद में डेरिवेशन भी सीख लेना। तुमको फिलहाल NSEJS में वैसे भी डेरिवेशन तो करवाएगा नहीं, और जब करवाएगा तो मैं सेकंड स्टेज में मैं समझा दूंगा। फिलहाल बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Y omega t plus minus plus phi, phi, phi angle ये है। फाई नहीं पढ़े हो? अल्फा थीटा फाई डिग्री, क्या एंगल बोलते हैं, फाई कांस्टेंट है, चलो ठीक है, क्लियर है। इसमें से कितने, कितने चीज को तुम जानते हो? A, what is a? वो जस्ट बताया था, उल्टा टांग दो, amplitude. Omega angular frequency, frequency या वेलोसिटी कुछ भी बोल दो। टी टाइम, एक्स डिस्प्लेसमेंट, के नहीं जानते होगे तुम, फाई नहीं जानते होगे तुम, उसका मतलब ही बता रहा हूं। देखो मतलब तो एक मतलब से एक लाइन में समझ जाओगे। ये चल रहा है वेव, ठीक है। मैं बोलता हूं कि यहां से एक्स दूरी पे, यहां से कितने दूरी पे? एक्स दूरी पे, ये एक्स दूरी पे एक्स दूरी पे, समझ में आ रहा है? जो भी पार्टिकल है, कौन सा पार्टिकल है ये, समझ में आ रहा तुमको? तो ये वाला दूरी कौन सा होगा? वाई। अरे ऊपर क्या है? वाई, नीचे क्या है? एक्स। अब समझ में आ रहा है तुमको? ये बता रहा है कि एक्स दूरी वाला पार्टिकल, कौन सा? एक्स दूरी वाला पार्टिकल, ऐसा समझो, ऐसा आराम से ऐसा समझो। देखो ये स्ट्रिंग है, ये स्ट्रिंग है, ऐसा समझो। थोड़ा सा डाइजेस्ट करना टफ है बट समझ जाओगे, ठीक है। मैंने इसको खींचा, इसको, तो ये तो ऊपर गया भैया, उसी तरह से यहाँ का पार्टिकल कुछ ऊपर नीचे कर रहा है, यहाँ हर जगह का पार्टिकल ऊपर नीचे कर रहा है, ऊपर नीचे कर रहा है। मैं बोलता हूँ यहाँ का पार्टिकल, तो इसका क्या नाम दूं? राम वाला पार्टिकल, श्याम वाला पार्टिकल नहीं, क्या बोलूंगा कि यहां से एक्स दूरी पे जो पार्टिकल है वो कैसे चल रहा है। तो एक्स क्या है? This is the location of particle, कहां से? From mean position. समझ में आ रहा है एक्स का क्या मतलब है यहाँ पे? एक्स बेसिकली बता रहा है कि यहां इसका, इस इक्वेशन का मतलब समझना, देखो कि यहां से एक्स दूरी पे जो भी पार्टिकल है उसका वाई कितना है, यहां से एक्स दूरी पे जो भी पार्टिकल है उसका वाई कितना है। ये इसका एक एम्पलीट्यूड, ओमेगा तो कांस्टेंट पता ही है, के मैं बता दूंगा क्या होता है, एक्स ऑफ फाई, ठीक है। एक एक टर्म मैं बताता हूं होता क्या है इसमें। क्या नहीं, कोई जरूरी नहीं है, यहां वाला पार्टिकल हो जाएगा ना, बट मैं यहां वाला पार्टिकल बात कर रहा हूं, तो ये जनरल इक्वेशन बात कर रहा हूं। समझ में आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? हाँ, एक टाइम होगा कि वाई एम्पलीट्यूड के बराबर हो जाएगा, कब? ये पूरा जब 90 डिग्री हो जाए। साइन 90 कितना होता है? 1, तो साइन 91, तो ये पूरा वाई किसके बराबर हो जाएगा? ए। एक स्पेशल केस है, बट ये मैंने पूरा जनरल इक्वेशन लिख दिया। इक्वेशन कभी भी स्पेशल केस को नहीं दिखाता, वो जनरल हर एक पार्ट चीज के बारे में बताता है, हर एक पार्टिकल के बारे में बताता है। क्लियर है ये बात? तुमको इतना डिटेल नहीं जानना है, तुम टेंशन ही मत लो, तुमको बस लिखने आना चाहिए। मैं बता रहा हूं किसको क्या क्या बोलते हैं। ओमेगा को बोलते हैं angular frequency, angular that is 2 pi by F. फिलहाल तुम एंगुलर फ्रीक्वेंसी लिखो, मैं बता रहा हूँ क्या होता है। ओमेगा को क्या बोलते हैं? एंगुलर फ्रीक्वेंसी। के को बोलते हैं वेव नंबर, फाई को बोलते हैं phase constant. I know, I know digest नहीं हो रहा होगा अभी भी, बट फिलहाल लिखो।
ये होता है two pi into F. Omega is angular frequency and that is nothing but two pi F. F क्या है? फ्रीक्वेंसी। बेसिकली एफ को हम लोग लीनियर फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? लीनियर फ्रीक्वेंसी। और इस ओमेगा को बोलते हैं एंगुलर फ्रीक्वेंसी। तुमको जो अभी तक जो एफ पढ़े ना, v equal to lambda into F, वो हमें कौन सा फ्रीक्वेंसी है? लीनियर। कहीं ना कहीं सर्कुलर में आएगा। साउंड नहीं, मैं जनरली वेव की बात कर रहा हूँ। वो जो डेरिवेशन दिया था वेव के लिए, वेव कहीं ना कहीं सर्कुलर से रिलेट कर रहा है, समझ में आ रहा है? बताऊंगा कैसे चल रहा है, फिलहाल अभी उतना है। जैसे तुम लोग मोमेंटम पढ़ते हो तो वो जो पी बराबर एम इंटू we पढ़ते हैं ना, वो लीनियर मोमेंटम है। वो घूमने वाला में भी एक मोमेंटम आता है जिसको क्या बोलते हैं? एंगुलर मोमेंटम। तो उसी तरह से जो लीनियर में होगा उसको लीनियर फ्रीक्वेंसी, और जो घूमने वाला में होगा वो एंगुलर फ्रीक्वेंसी। कि एक सेकंड में कितना चक्कर घूम गया, दैट इज एंगुलर फ्रीक्वेंसी। एक सेकंड में कितना ऑसिलेशन कर लिया, दैट इज लीनियर फ्रीक्वेंसी। अरे ओमेगा रेडियन पर सेकेंड पढ़ाया तो हूं मैं ओमेगा। अरे उस ओमेगा को ना लीनियर, अभी तुम कंफ्यूज कर जाओगे, इस ओमेगा को एंगुलर फ्रीक्वेंसी के साथ साथ एंगुलर वेलोसिटी भी बोलते हैं। पढ़ाया तो था v equal to omega into R. हाँ, omega naught, omega equal to omega naught plus alpha T, omega omega square बराबर omega naught square plus two alpha theta, theta equal to omega naught T plus half alpha T square, half alpha theta. पढ़ा तो रखा हूं सब, अगर नहीं याद है मैं कुछ नहीं कर सकता। शुरू में मजा आ रहा था, अब सजा होने लगा। <laughs> तब होगा धीरे धीरे, ठीक है। K is wave number and that formula is 2 pi by lambda. Clear है? करो एक मस्त सा क्वेश्चन देता हूं, इसको लिखो। Phase constant angle, that is angle. Phase constant is nothing but angle. हाँ दिया जाएगा वो फेज कांस्टेंट तुमको दिया जाएगा। चलो एक क्वेश्चन लिखता हूं, तुमको बस इतना ही काम है। Y बराबर 0.02 मीटर साइन Twenty five x minus forty t. This is the equation of wave. क्या वेव का इक्वेशन है ये? हाँ, this is the equation of कौन सा वेव? साउंड वेव, जनरल, ठीक है। इक्वेशन ऑफ वेव तुमको बस आइडेंटिफाई करने आना चाहिए। मैं जो जो पूछूँगा बताते चलना, ठीक है। बताओ सबसे पहले कितना होगा? 0.02 metre, that is nothing but 2 centimetre हो गया। अब बताओ टाइम पीरियड जीरो, मतलब चल ही नहीं रहा है वो। देखो एक बात बताता हूँ, इसको सॉल्व करने का तरीका बता रहा हूँ। देखो ऐसे तुक्का नहीं मारना है। देखो इक्वेशन लिखो पहले, ये y बराबर क्या है? 0.02 साइन 25x माइनस 40t। ये दिया हुआ इक्वेशन है। और तुम बताओ स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होता है जो तुमको मैं पढ़ाया था अभी, बताओ। इक्वेशन याद रखना एटलीस्ट। Y बराबर a साइन कुछ भी लिख सकते हो, हाँ, omega t plus minus k x plus minus y. देखो प्लस माइनस मतलब कभी प्लस भी हो सकता है माइनस भी होता है। जैसे यहाँ पे क्या है माइनस। अब दोनों को कंपेयर करके एक एक चीज लिख डालो, कंपेयर करो दोनों इक्वेशन को। ऑन कंपेयरिंग, कंपेयर करो, बताओ ए बराबर, अरे कंपेयर करो इसको ए से, 0.02 मीटर, ओमेगा बराबर, ओमेगा किसके साथ था? टी के साथ। टी के साथ क्या है यहाँ पे? 40, तो ओमेगा बराबर कितना जाएगा? 40 radian per second. This is the unit of omega. K बराबर, के किसके साथ है? एक्स के साथ। एक्स के साथ क्या पे है? 25। फाइव बराबर है ही नहीं, नहीं है तो क्या होगा? जीरो। अरे भाई प्लस जीरो ऐड कर देता हूं। समझ में आई ये बात? अब देखो तुमसे क्या पूछा मैं, time period. Time period T is nothing but 2 pi by omega. ये फॉर्मूला कभी याद आया है? पढ़ाया हूं ये? ये मत बोलना, हाँ बहुत बार पढ़ाया हूं। अगर तुमको ये नहीं पढ़ाया होगा तो ये भी पढ़ाया हूं मैं, 2 पाई आर बाई वी, ये पढ़ाया हूं ना, बहुत बढ़िया। एक बता वी बराबर क्या होता है? ओमेगा इंटू आर। तो बता इस, अ, ओमेगा किधर ले जाओ तो क्या जाएगा? 1 बाई ओमेगा। वी को उधर ले जाओ क्या जाएगा? आर बाई वी. इस आर बाई वी की जगह क्या लिख दूँगा? 1 बाई ओमेगा। नहीं आ गया? अब बता कितना होगा टाइम पीरियड?
Two pi by omega, two pi, और ओमेगा कितना आया है? चालीस। अरे ओमेगा चालीस है ना? अरे अभी हमने कंपेयर किया, कंपेयर करके ओमेगा कितना आया? चालीस। तो टाइम पीरियड कितना हो जाएगा? पाई बाई ट्वेंटी सेकेंड। अरे पाई पाई में रहने दो, हाँ ऐसे ही छोड़ दो। चलो फ्रीक्वेंसी बताओ, फ्रीक्वेंसी एफ बराबर क्या होता है? वन बाई टी। तो फिर ये क्या हो जाएगा? ट्वेंटी बाई पाई हर्ट्ज। बताओ वेवलेंथ, हाँ लैम्डा, बता कहाँ पे वेवलेंथ फॉर्मूला कहाँ से रिलेट कर रहा था? इक्वेशन देखो, बताया था के बराबर टू पाई बाई लैम्डा, देखो लिखे हो कहीं के बराबर टू पाई बाई लैम्डा? अरे आप भी जस्ट पढ़ाया हूं, ये है ना के बराबर टू, क्या के का वैल्यू पता है? अरे भाई यहां से के बराबर क्या होता है? टू पाई बाई लैम्डा, तो लैम्डा बराबर क्या हो जाएगा? टू पाई बाई के, तो टू पाई और के का वैल्यू कितना था? ट्वेंटी फाइव मीटर। कहानी खत्म। समझ में आया? तुम्हारा बस यही काम है, कंपेयर करके देखना। एक मैं और दे रहा हूं, सारा काम करना तुम लोग। हम्म, नहीं इससे ज्यादा तुमको सॉल्व नहीं करना है, इससे ज्यादा तुम्हारे लेवल का है भी नहीं वो। चलो ये हो गया। एक चीज और इसमें बताना भूल गया हूं मैं, बताता हूं, ये भी लिख लेना। वेलोसिटी ऑफ वेव ये होता है ओमेगा बाई के। क्या होता है? Omega by के। Velocity of wave का फॉर्मूला है ओमेगा बाई के। हो गया।
लिख दूं? वो लिख रहा है अभी तक, हो गया। चलो एक क्वेश्चन लिखो, y, ये एक भी गलती मत करना इसमें, y बराबर four sine pi by two into eight t minus x by eight, this is understand. पता फाई कितना है इसमें, फेज कांस्टेंट कितना, फेज कांस्टेंट जीरो, कहीं पे भी तो नहीं है। चलो सबसे पहला क्वेश्चन बेसिक से शुरू करता हूं, बच्चा नींद में बता देगा कितना है भाई। स्टैंडर्ड इक्वेशन पहले लिखूं, तुम लोग ये बार बोलता हूं, सबसे पहले स्टैंडर्ड इक्वेशन लिखो। स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या है, y बराबर a sine k x plus minus omega t plus minus phi. बोलो सर पहले आपने तो ओमेगा टी पहले लिखा था, कोई दिक्कत नहीं उससे, ठीक है। स्टैंडर्ड इक्वेशन भैया, साइन के बाहर जो वो एम्पलीट्यूड है, साइन के बाहर कितना है चार, ये एम्पलीट्यूड कितना होगा चार। क्या इस स्टैंडर्ड फॉर्मेट में है ये? नहीं, यहाँ पे पाई बाई टू बाहर है, पहले पाई बाई टू को मल्टीप्लाई करो अंदर, ये भी तो करना होगा ना तुमको। तो ये हो जाएगा तुम्हारा फोर साइन फोर पाई हो जाएगा, four pi t, four pi t minus pi by sixteen into x plus zero degree. लो अब बताओ यहाँ पे फेज कितना, phase constant, sorry phase constant कितना, फेज जीरो नहीं है, फेज कांस्टेंट जीरो वन ने क्यों, फेज कांस्टेंट फाई को बोलते हैं। फाई कितना है यहाँ पे, वेव नंबर बताओ, wave number that is k, k के साथ क्या है पाई बाई सिक्स। चलो लैम्डा बताओ, वेवलेंथ बताओ, क्या फॉर्मूला था, करो के बराबर कुछ फॉर्मूला बताया था, टू पाई बाई, जो भी आ रहा देखो। अरे भैया के का क्या फार्मूला बताया था? टू पाई बाई लैम्डा, और के का वैल्यू कितना है? पाई बाई सिक्सटीन, तो lambda is nothing but thirty two metre. और तुम लोग ये नहीं कर पा रहे हो तो जिंदगी में तो कलंक है। फिर टाइम पीरियड टी क्या होता है? Two pi by omega, two pi omega कितना है? फोर पाई, तो कितना जाएगा? जीरो पॉइंट टू सेकेंड, हाँ सेंटीमीटर। फ्रीक्वेंसी कितना है? वन बाई टी, कितना जाएगा? टू हर्ट्ज, हाँ हाँ ये जीरो पॉइंट फाइव होगा। अब बताओ वे, वेलोसिटी क्या बताया? ओमेगा बाई के, ओमेगा कितना है? ओमेगा टी फोर पाई, अरे यही है ना ओमेगा बाई के कितना है? पाई बाई सिक्सटीन, चौसठ मीटर पर सेकेंड। ये तो ऐसे निकल गया, बट एक बात और बताओ, वेलोसिटी का क्या फार्मूला था? लैम्डा इंटू एफ। बताओ लैम्डा कितना निकाले हो? थर्टी टू, फ्रीक्वेंसी कितना है? टू। लीनियर, एंगुलर में भी तो लीनियर होगा ना। <laughs> अभी पूरा चीजें नहीं आएगा समझ में बेटा तुमको, बट है मजेदार। तुमसे नहीं होगा उसके पीछे का रीजन यही है कि तुमको इक्वेशन नहीं याद होगा। चलिए एक और क्वेश्चन देता हूँ, फटाफट बताओ। हम्म, तो NSEJS में आया हुआ क्वेश्चन देता हूँ, देखो हो गया। अरे तो बहुत स्लो छापता है, समय का अभाव है, जल्दी जल्दी करो। क्वेश्चन लिखो, the equation of progressive wave, equation of progressive wave. बहुत तरह का वेव होता है, साइनसॉइडल, प्रोग्रेसिव, ये वो, तुम भूल जाओ, सिंपली वेव पे फोकस करो, उसका आगे कुछ भी लिख दो उसको कोई मतलब नहीं। इक्वेशन ऑफ प्रोग्रेसिव वेव लिखो, equation of progressive wave is, equation of progressive wave is y बराबर a small a, a sine ब्रैकेट डालो, 200 t, 200 t, 200 into t minus x, 200 t minus x, ठीक है। Find the velocity of wave, find the velocity of wave. Option लिख लो, चार ऑप्शन। कितना होगा? हाँ सही है, ऐसा ऑप्शन देने की जरूरत नहीं है। कितना होगा? 200। बताओ कितना आसान क्वेश्चन आया है, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन लिखो। हम्म, अरे तुम पहले लिखो। Y बराबर a sine omega t plus minus k x plus minus five. अरे लिखवा तो रखा हूं मैं, नहीं नहीं क्वेश्चन लिखो। हाँ, which of the following is not true, which of the following is not true for this progressive wave, which of the following is not true for this progressive wave, that is 4 sine 2 pi t divided by 0.2 minus x divided by 100, where, where x and y are in centimeter, where x and y are in centimeter and time t, time t in second. चार ऑप्शन दे रहा हूं, बताना कौन सा सही नहीं है। Option A, its amplitude is 4 centimetre. तुम लोग अपना सॉल्व करो फटाफट। Its wavelength is 100 centimetre, its frequency is 50 cycle per second. फंस गए। Its Propagation velocity is 50 into 10 to the power 3 centimeter. तुक्का नहीं मारना है, सॉल्व करो,
हाँ,
दिखा सॉल्यूशन दिखा।
फाइव थाउजेंड आ गया सर सेंटीमीटर में है सर, सेंटीमीटर को मीटर में करना।
कन्वर्ट ही क्यों करना, मीटर पर सेकंड ही है। हाँ सेंटर तो सेंटीमीटर में तो रहेगा आंसर। सारा पढ़ नहीं रहे हो, वर X Y are in centimetre, तुक्का मार रहा है। एक्स पहले से ही किसमें है, सेंटीमीटर में, वाई पहले से किसमें है, सेंटीमीटर में, स्पीड भी किसमें आएगा, सेंटीमीटर में, बदलना ही क्यों है? अरे तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग बदलोगे ना, मतलब किसी को खाना नहीं खाना फिर भी जबरदस्ती खिला रहे हो। हम्म, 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 हम्म। देख लेंगे, तुक्का नहीं मारना, पहले बता रहा हूं मैं। सेवन, चलो आंसर भी बता देता हूँ बेटा, है तो तुम्हारा भी गलत है, चेक कर लो।
डी होगा। डी होगा। नहीं, डी होगा। सब सही है, डी होगा।
अरे तुक्का नहीं मारना है, सॉल्व क्यों नहीं कर रहे हैं तुम लोग? चलो हटा, पहले इधर देखो, उसको मल्टीप्लाई कर, मल्टीप्लाई करो, क्या बनेगा, y बराबर 4 sine 2 pi divide by 0.02 into T, ठीक है, 100 पाई कर देंगे, कोई बड़ी चीज नहीं है। माइनस, चलो कर ही देता हूँ 100 पाई, 100 pi into T minus 2 pi by 100 x, यही है ना क्या? अरे ठीक है, तुमको ओसीडी हो रखा है क्या ये? ये देखो एम्पलीट्यूड ए बराबर 4, ओमेगा बराबर 100 पाई रेडियन पर एक्स बराबर, सॉरी एक्स के बराबर 2 पाई, चलो लो तुम्हारे बात लिख देता हूँ, पाई बाई, अच्छा बता के का यूनिट क्या होगा, के का यूनिट क्या होगा?
के बराबर क्या है? Two pi by lambda. Lambda का यूनिट क्या होता है? मीटर। तो के का यूनिट क्या होगा? मीटर का पावर माइनस वन। और मैंने ये भी बताया था कि साइन के अंदर वाला के कुछ भी एंगल नहीं होता। एक बार कंपटीशन करवाया था तुम लोग को, सबको याद है यूनिट वाला। तो एक्स का यूनिट क्या है? मीटर। तो इस पूरे का यूनिट क्या होगा? वन बाई मीटर, मतलब मीटर का power minus one. So that इसके पूरे का अंदर का कोई भी यूनिट नहीं होता है। टी का यूनिट क्या है? सेकेंड। यहाँ पे ओमेगा है ना, तो यहाँ पे ओमेगा का यूनिट क्या हो जाएगा? सेकेंड का पावर माइनस वन। हाँ तो उसी को रेडियन पर सेकंड ही लिखते हैं, उसको कोई दिक्कत नहीं। इधर देखो, तो पहला तो सही है, मतलब पहला सही है। अब आ जाओ वेवलेंथ पे, तो वेवलेंथ कहाँ से निकलेगा? के से, टू पाई बाई लैम्डा। तो पाई से पाई गया तो लैम्डा तो निकल गया कितना? हंड्रेड सेंटीमीटर। सेंटीमीटर में होगा ना, क्योंकि मैंने सब लिख रखा सेंटीमीटर में। अब आ जाओ फ्रीक्वेंसी, एफ बराबर क्या होगा? मैंने बताया था ना ओमेगा बराबर टू पाई एफ, देखो लिखा ना ओमेगा बराबर टू पाई एफ, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा? Omega by two pi. Omega कितना है? ओमेगा कितना है? Hundred pi upon two pi, कितना आया? फिफ्टी हर्ट्ज। भैया फिफ्टी हर्ट्ज दो साइकिल में है, साइकिल और कंप्लीट साइकिल अलग होता है। This is one cycle, two cycle, this is one complete cycle. नहीं समझे? देखो कितना साइकिल हुआ है, एक, दो, इसको कंप्लीट साइकिल बोलते हैं। हम कंप्लीट की बात नहीं कर रहे, हम किसकी बात कर रहे हैं? साइकिल की। तो कितने साइकिल है? दो। दो साइकिल में कितना है? पचास। तो एक साइकिल में कितना हो जाएगा? फंस गए। चलो ठीक है, फिफ्टी हटा, पर साइकिल लिख देना। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, फिफ्टी हर्ट्ज हो गया ना, पर साइकिल फ्रीक्वेंसी समझो कितना आ गया, फिफ्टी हो गया, कहानी खत्म। क्या बच गया? ऑप्शन डी। उसको भी वेरीफाई करिए लेते हैं, उसको भी। अरे यहाँ तक तो ये भी सही निकला ना, पचास आया, पचास है, छोड़ दो अभी, तुम कंफ्यूज कर रहे हो। हाँ मैं समझ, अच्छा ये देख लो, वेलोसिटी पे आ जाओ। वेलोसिटी क्या है? वी बराबर ओमेगा बाई के। ओमेगा कितना है?
हंड्रेड पाई। के कितना है? पाई बाई बाई फिफ्टी। ये आएगा five thousand centimetre per second ही होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा five into ten to power three, but यहाँ पे फिफ्टी है। This is the answer. अगर ये मल्टीपल ऑप्शन करेक्ट में होता और ऐसा लिखता कि which one of the following is correct, तो आंसर क्या होता है? ए, बी और सी। हाँ सी सही है। नहीं नहीं वो थोड़ा मैं कंफ्यूज कर गया था। फ्रीक्वेंसी कितना होगा? फिफ्टी हर्ट्ज। अरे फ्रीक्वेंसी आया कितना? फिफ्टी आया ना, ठीक है। पर साइकिल की तो फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। एक सेकेंड क्या लिखा हुआ है? Number of cycle per second. Frequency का क्या डेफिनेशन था? Number of cycle per second. पूरा का दोनों को एक ही साइकिल मानना है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? एक लास्ट करो, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। हम्म टाइम कहाँ पूछा था? हाँ तो करो आराम से, पांच मिनट पहले छोड़ूंगा, छह बजे से होता है ना अगला क्लास। बैठ के क्या करना है? हम्म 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 चलो अब तुम लोग कर लोगे ना ये स्टैंडर्ड इक्वेशन याद रखना है, y बराबर a sine k x plus minus omega t plus minus phi, ठीक है। और उसके बाद उसको कंपेयर कर लेना देने वाले से, वहां से निकाल लेना कि ओमेगा क्या होगा, के क्या होगा, ए क्या होगा, बाकी फॉर्मूला तुमको याद रखना, वहां से आगे कंप्लीट करना, ठीक है। कितना गया? फोर्टी सेवन हो गया, तो नया चीज तो पढ़ा ही नहीं सकता हूँ, तो एक आध क्वेश्चन ही कर लेते हैं। हम्म चलो एक तुम लोग इक्वेशन लिखो, दैट्स गुड। थोड़ा मोड़ा ही लिख लो, गलत सही मैं कुछ कुछ चीजें बता दूंगा। हाँ तुमको लिखना है, मैं बता देता हूँ कुछ कुछ चीजें। इनिशियल या फिर इनिशियल छोड़ो, तुम लिखो phase constant, phase constant phi naught बराबर जीरो डिग्री दे रखा हूं, ठीक है। यहां से यहां ये जो x है, ये है x और ये है y, ये है दस मीटर, ये है बीस मीटर, ये है तीस मीटर और ये है चालीस, और ये वाला वैल्यू दे रखा हूं मैं पांच सेंटीमीटर, ठीक है। टाइम पीरियड दे देता हूं, टाइम पीरियड टी बराबर three second. Find wave, find equation of wave travels in negative, negative direction. Direction देखो, नेगेटिव का मतलब बता देता हूं, जैसे देखो y बराबर क्या है, a sine k x minus omega t. अगर यहाँ पे ये माइनस है इसका मतलब ये प्लस में जा रहा है, अगर ये प्लस है तो इसका मतलब ये माइनस में जा रहा है। यहाँ पे क्या बोला हूं, wave travel in negative direction, तो यहाँ पे क्या आएगा, प्लस। बस यही हिंट था तुम्हारा, निकालो, कर दिए इक्वेशन निकालो। सबसे पहले जो चीज वैल्यू दिया हुआ नोट करो। एम्पलीट्यूड कितना है, पांच, अरे सेंटीमीटर में तो क्या तकलीफ है, हाँ जीरो पॉइंट जीरो फाइव भी लिख सकते हो, कोई तकलीफ। देखो ए-, मैं तुमको बहुत सिंप्लीफाई करके दिया हूँ, इतना सिंप्लीफाई देते नहीं है, इसमें बहुत कुछ डेटा इनवैलिड रहता है। हाँ एम्पलीट्यूड ए बराबर कितना हो जाएगा, five centimetre, that is zero point zero five metre. Lambda कितना है बताओ, अरे लैम्डा ट्वेंटी है। अरे लैम्डा मिल गया तो के नहीं मिलेगा, के बराबर क्या होता है, टू पाई बाई लैम्डा, तो two pi by twenty that is pi by ten. तुम क्या कर रहे हो, टाइम पीरियड दे रखा हूं क्या, वहां से क्या निकल जाएगा, ओमेगा। करो फटाफट। अरे भैया ये वेवलेंथ एक कंप्लीट साइकिल में जो डिस्टेंस चलता है वो क्या कहलाता है, वेवलेंथ। भैया स्टैंडर्ड इक्वेशन लिखना, y बराबर a sin k x plus minus omega t, ये लिखना है। x का वैल्यू डालना ही नहीं है उसमें, x का टर्म में ही इक्वेशन लिखते। हम्म, किसका नहीं, पाई के टर्म में छोड़ो, बताओ ओमेगा कितना आया, टू पाई बाई थ्री, तो ओमेगा टी माइनस या plus, plus k pi by ten into x, this is the equation.
ये आया समझ में आया? तो कोई जरूरी नहीं कि तुम यहाँ से नीचे जाओ, नीचे से ऊपर भी आ सकते हो, कोई जरूरी नहीं इसको तुम सेंटी, अगर तुम जीरो पॉइंट जीरो फाइव कर देते हैं मीटर कर दो, नहीं माना तो सिंपली लिख दो फाइव सेंटीमीटर, कोई दिक्कत नहीं, बट लिख देना। क्लियर है? या फिर ऑप्शन के अकॉर्डिंग मॉडिफाई कर सकते हो। चलो एक लेक्चर और लगेगा जिसमें हम लोग पढ़ेंगे Doppler effect वगैरह, जो सबसे इंपॉर्टेंट है।